एक बड फिर आप लोगों का अबिकाश फुट्रेल का लाइब फ़र फॉंपास स्वागत है और हम लोग फिर इसका लेक्चर नमबर 70 लेके 17 लेक्चर लेक्चर नमबर लेके चलते हैं और देखते हैं इसमें क्या है हम लोग इसके पहले जो बात समझे थे उसको एक बात थो यहां से कलाई कर दें रंग दें नेचे से पॉलिश कर दें तो आपका क्या होगा यह आपका क्या है पोल है यहां पर फोकस है यहां पर सेंटर है यह है आपका हम लोग देखते हैं यहाँ पर हम क्या बताएं थे इधर से किरण जा रही है आयर से इधर से जाना हुआ इसलिए इधर वाली जो डिस्टेंस होगी वह पलस इंफाइनाइट इधर वाली माइनस इंफाइनाइट तो अगर हम आपजेक्ट को ले करके जैसे जैसे हम अभी देखें इसके पहले वाले यह वाली कंडिशन आप लोग को पता होगी जैसे ऐसे हम आपजेक्ट को मानेस इंफाइनाइट सीधर तरफ बढ़ाते हैं अरे यार हम आपको बता चुके थे यह फिर से आप लोग देख सकते हैं आपर कि जैसे ऐसे हम इसको यहां पर रखे थे माली जी माली बहुत अधार स्वस्व मां लोग इन्फा सोठ आइजा सब्यास हैं इक दम इसे फीपर कर दिए तो है अपकर इसीब बनेगे आप लोग कहा हो हैं इस पर है पुझे ना इस जाए कि लिए बात यह रही ऐनको शीच सब्सक्रोंद कन पर इते हैं लोग को पोल ठीक रख देते हैं ठ आपका और जीरो जीरो पर गया अब क्या कि आपजेक्ट को लेके चले गए फोकस पर कहा पर प्लस फोकस तो आपका जो यह इमेज होता है वो इधर चला जाता है इंफाइनाइट के तरफ इधर बढ़ जाता है कि माइस हिंफाइनाइट स का मीन इंफाइनाइट इधर चैज़Butter जानते रहें कि इधर प्लस कि इतनी बाते हैं लोगा झैसे यहां से डिखी जो होता है वह आपका ब्रेक होता है गरा ब्रेक होता है हैं यहां से अब तुरंट ज्यों अनंध गया है है वेदर प्लस इंफाइनाइट है आगे बहा कि सेंटर तक ले गए तो यह चलते कहां तक आ गया और जितनी आपके डिस्टेंस यहांसे बस्ट की रहेंगे उतनी ही मिरें गल्च यहां जब चलाते हैं यहांसे चल आपका इमयज धै इमेज है तो हम जैसे ऐसे यहां से फोकस से जैसे ऐसे हम आगे बढ़ा के सेंटर तक ले गए वह जैसे इधर पॉजिटिफ से जब हम बताएं फोकस की थोड़ा इधर जुके रहेंगे तो यहां पर मायस इंफारेट रहेगा तुरंट जो थोड़ा सो उधर हुआ मायनी तो यह कहां जायगा फोकस पर यह कहां जायantry आपका फोकस पर तो इसके लिए इस अधारा का आपका जो फीगर होता होता है हमके यह इसकर इभास है यही सबसे जाता समझ मुज़के नहीं यहीं पर कैसे थोड़ा सा इधर रहेगा पोनस इंफारेट रहेगा पोलłe खोस त तरफ थोड़ा भी करेंगे तो आपका यहाँ सीमेश तुरंट यहाँ हो जाएगा और अट लाज जब सेंटर से आगे बढ़ाएंगे तब यहाँ पर मिलेगा यह आप लोग बात समझ गया होंगे यह आपजेक्ट यह वाला आपजेक्ट के लिए पहला यहाँ पर A1 भी खा लेते हैं आपजेक्ट या O1 और यह तो मिरर का I1 यहाँ से यहाँ तक है फिर इसके बाद यहाँ से यहाँ तक O2 तो यह होगा I2 और अगली बात जब हम यहां से यहां तक O3 करते हैं तो यह वाला आपका I3 हो जएगा और जब यह O4 करते हैं यह वाला तब यह होगद I4 यह आपको समझना होगा हमारा बांड कहां से ब्रेक वो करके फिर से बनता है यहां पर बात हम लोगों को समझना होगा, अच्छा, अब आप लोग बात को यहां पर और बहिया समझेंगे, वन अपान, यह फिश्कुल्ट, वन अपान, यू प्रस वन अपान भी है, यह आपका है, इसमें हम लोग जानने हैं यह बात, कि माल लेते हैं आपका, यह जो फोकस है, यह जो फोकस है, वह बहुत चोटा है, माल लेते हैं यह आपका 5 सेंटी मेटर, कितना है, 5 सेंटी मेटर, यह वन अपान 5 इसकोल टू, यू प्लस 1 वाई, वी, अब हमें जो यू है वह हमाल लेते हैं कि पांस से बहुत फोकस है पांस से बहुत चोटा है यानि चाग हम लो 99999 कर रखा है समझें पांस से बहुत कम तो इसको अगर इधर लाते हैं तो 1yv is equal to 1 upon 5 minus 1 upon 4 upon 999 यह हो जाएगा आप बात अगर समझेंगे तो हमें बताएंगे यह बताहिए बताएंगे बताएंगे 1 में 5 का भाग देने पर छोटा आएगा को फों में 4 जोडों चोटा आएगा जादा चोटा आएगा यह चोटी वाइलु यह बड़ी बचोटी चोटी बैलूं मेंसे बलाद भड़ी भीडात घटाएंगे तो माइस में आएगा और आप ऐस सोचे है कोई मैस मिए मतलग जो उप दिया कोई संक्या माल जी यक साथी माइस Con adverse circumstances जो कुछ भी आगा, बहुत छोटा, minute, मालजी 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 मालज माइनस क्यों लगा है माइनस लगने का रीजन यह आपका है कि 1 अपान 5 एक में 5 का जो बाई लू होगी बहुत छोटी मतलब एक में 5 की जो बाई लू होगी जितना आएगा यह बहुत छोटा आएगा जब कि यह हिंके पेच्छा बड़ा आएगा चोटे में से बड़े को गा मैने में सामए मैने यह में सी जाएगा बहुत थोड़ा बढ़ा लेते हैं यह 5 0,0001 ले लेती हैं तो यह वाली बढ़ा होगी इनके पेच्छा कोlass की यह थोड़ा छोटा आरहा हि यानि अब यह वाली बड़ी होगी पलस वाली यह वाली छोटी होगी यानि ही कतना आएगा पलस इंफाइनाइट यानि जो हम यपसे थोड़ा भी माइन्यूट अहां से थोड़ा भी रह जाएंगे तो यह बात आप लोगों को समधना होगा बहुत इंपॉर्टन बात है मतलब यह बाइलू अगर आपकी बड़ी आएगी और यह बाइलू छोटी आएगी तुरंट प्लस हो जाएगा अगर यहीं चार्द होलो 999 रहता है मतलब पांस थोड़ा कम रहता है तो आपका क्या आएगा तो यह माइनस में आएगा माइनस इंफाइनाइट यानि या अपस अब हम लोग जानते हैं कि 1yf is equal to 1yu plus 1yf और उत्तल दरपन में यह तो रिड़ात्मक होता नहीं है बागी सब दरपन की होते हैं तो हम इसको क्या ले सकते हैं तो 1yf को हम ले ले ए is equal to equal x plus y यह आपका हो गया equation आप हम इस पर ग्राब ड्रा करना चाहें तो देखते हैं यह x रहा यह y रहा आ Performance को हम लोग क्या माने है çek sa u and why u अगर हम x square to sun ले लिखने हैं a equal to y आएगा अब y is equal to अगर सुन लिखते हैं तो a is equal to x आएगा आप लोगों को दोनों बाते clear हो गई होंगी दोनों बाते क्या हो गई होंगी clear a is equal to y अब x is equal to sun नहीं यानि याक्स पे जब sun नहीं चलेंगे आप चलेंगे ही नहीं तो a is equal to y होगा यानि y पर plus a चलेंगे बताए यह origin आपका है यह origin है 00 value o point इस पर minus तरफ नीचे plus तरफ उपर यानि इस बार plus चलना है यानि मालते plus a कुछ यहाँ पर होगा और जब y is equal to sun चलेंगे मनि इस पर नहीं चलेंगे मतलब इस पर नहीं चलेंगे आपकी बार x बरावर तरफ यह चलेंगे और वह भी positive यानि positive ए कुछ इस पर ले लेते हैं यहाँ पर आपका होगा positive a और हम इन दोनों point को अगर यहाँ पर मिला देंगे इन दोनों point को क्या करेंगे मिला देंगे तो जो यही state line आपका graph होगा यह आएगा one by you और one by v का ली वह है one by you come one by v का यह होगा क्या and one by v का graph होगा अर यह one by veg equation है आपका state line जो यह प्राव्त होगा यह state line प्राव्त होने वाला अगर आपको state line नहीं द disreg रहा हाथ तो आप इसको state line बना लीजिए यह अलड़ी स्टेट लाइन ही होने वाला है यह आपका बन गया स्टेट लाइन ठीक है? तो यह आपका ग्राप प्राफ्थ वह इसका 1 by U and 1 by B का आप लोगों को बात के लिए होगे कि हम कैसे बनाए है हम यह स्कुल सुन मायत यह बराबर वाई मिला तो हम यह यह आक्सिस पर ए चले फिर वाई इसके टूसून मायत तो यह बराबर यह स्कुलागे है यह आक्सिस पर हम कितना चले? ए चले अब हम इनको क्या किये? मिला दिए यही आपका क्या होगा 1 by U और 1 by V का ग्राफ होगा अब यह बात पर हम लोग चर्चा करते हैं, देखते हैं अब हम लोग ग्राफ जो ड्राउ करते हैं वो अब बिशेश पर कारण ग्राफ है और उसपर हम लोग ज़्यादा ध्यान देके देखेंगे जैसे अब जो हमारा graph है वो इसका है U and V का graph U and V U and V का graph हम लोग ड्रा करना है तो हम लोग यहां पर simple सी बात पहले लिखते हैं U V पहले जब U minus infinite था पहली point यह लिखना बहुत ज़रूरी होगा minus infinite था तो यह अफ कितना था इधर तरफ है तो plus तो यह plus f था समझने वाली बात जब यह minus infinite था यह plus f और जब यह origin पर पहुंचा तब यह भी image भी कहाँ पहुंचा आपका object जब origin पहुंचा तो image भी कहाँ पहुंचा origin पर दूसरी point दोनों सुनने सुनने हो जाएंगी इस बार पहले ही सुनने से नोगे फिर इसके बात यह कहाँ पहुंचा minus यह plus y पर तिसरी point यह plus y पर पहुंचा यह जब plus y पर पहुंचा तो image कहाँ पहुंच गया minus infinite important बात यह minus infinite पहुंच गया चौथी बात चौथी बात यह है कि हम लोग इसको कुछ आएसे दिखा सकते हैं जब यह कहाँ पहुंचा इधर देखते हैं जब यह plus y पर है यह कहाँ पर है plus y यानि इधरी तरफ है यह आपका इधर तरफ है और हम लोग अब कहें क्या कि थोड़ा सा इधरी तरफ जुका है यानि plus y इधर तरफ थोड़ा जुका है तो माइस अब आज जया हो हम फोकस से थोड़ा उधर तरफ जुकाएंगा यानि plus y या फिया रहेगा लेकिन आपकी बार यहां से तूट करके यहां पर आजएगा अभी आपको पांच दसमलो जूरो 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 एक वाला और चार्दमलो नौ नौ जिए यहां जाएगा , बस यही वाली अगर हम अगर हम इसको प्लस यहां से प्लसए इंफ़ाइनाइट टक ले गए तो यह सेंटर से कि भागा प्लस इंफ़ाइनाइट टक ले गए तो यह कहां गया यहां से आग indulne talk मों को इस ही पर हम लों को। ग्राप-ग्रॉ PS करने हैं देखते हैं यह आपका है एकस एकसिस और यह एकसिस यहां पर वी है और यहां पर आपका यू है देखते हैं सबसे पहले हम लोग जो मार्किंग यहां पर करेंगे वह मायस इंफ्लाइट से प्लस यह अब यू बराबर मायस इंफ्लाइट यू बराबर मायनस इंफ्लाइट यू यह है तो यह आपका ओरिजिन है इससे मायनस इंफ्लाइट इधर प्लस इंफ्लाइट है मायस अब यह अब इवाले काइडिसन आपका यहां 58- माइनस इंफाइनाइट है माइनस इंफ़ाइनाइट आप काया तो मैंदश को क्या करके है का यह यह कि आप लोग समाझ गया होंगी इदर मएस इंफाइट वर सिंफाइनाइट आप का से अगली बात है और ढाल i ठीक इसके बाद फिर प्लस इंफाइनाइट और यू बराबर प्लस इंफाइनाइट से माइनस इंफाइनाइट से यू जायागा प्लस इंफाइनाइट अब प्लस इंफाइनाइट नीचे माइनस इंफाइनाइट यानि इससे कुछ यह होगा आपका यहाँ पर मालत यहाँ पॉइंट है आपका माइनस इंफाइनाइट और उपर तरफ आपका है प्लस इंफाइनाइट कोई दिक्का नहीं है तो हम पहले इस पर हम लोग अपना graph जो होता ड्रा कर देते हैं तो पहली बात क्या है minus infinite से plus F और 0 से फिर 0 तक तो minus infinite से plus F फिर इसके बार आख कहा गये 0 तक यानि यहां से चलते चलते आफ आए यहां पर यह आपका जो मेर गराफ है आपका यहां आए से यह है आपका और जिन पर आ गए जिरो जिरो पर यह आपका जिरो जिरो पॉइंट है फिर इस से प्लस एफ से माइलस इनिफानाइट यहां माइलस इनिफानाइट यहां इसको य यह आपका हो गया ऐसा यह आपका मिला यह आपका होगा उसका ग्राफ इसके बार हमारा ग्राफ जो होगा वो ब्रेप होने वाला है ग्राफ क्या होने वाला आपका है ब्रेप होने वाला यह आपका मिलेगा यह मिला प्लस एफ से माइस इंफाइनाइट इसके बाद आपका प्लस एफ से प्लस इंफाइनाइट पहुंच गया यह प्लस एफ यादि यही और प्लस इंफाइनाइट वी में तो आपको बात हें clear हो गई होंगी इसका गराब थोड़ा उससे उल्टा आता है x आपके जो हो गई वो axis जो हो चेंज हो गई कैसे कैसे बनता उससे कानकेब से इसका जो होता है वो थोड़ा उल्टा आता है या उसके axis जो होते है चेंज आता है यह वाला नीचे था यह वाला उपर बना था ऐसा बना था लिए इसमें हैसा और ऐसा बन गया तो आप लोगों को यह बातें क्लियर हुई होगी कि इसको इप़ार फिर से देख लेते हैं हम बताएं माइनस इंफाइनएट से प्लस राटि एफ माइनस इंफाइनड और वी प्लस राटिस मिला दिये फिर 00 चले आया पहले माय सिर्फाइट से प्लस इफ से होते विए कहां चले आए यहां से होते विए चले आए जीरो जीरो हो गया इसके बाद प्लस इफ से माय सिर्फाइट प्लस इफ आपका इसका है यहां पर माय सिर्फाइट यहां पर यानि यह यह वाई लाइन से मिलेगा जाती आती यहां जा प्लस इंफाइनाईट वी तो वी नीचे माइन इफाइनाईट उपर प्लस यानि यहां से ग्राफ आपका इस्टार्ट ओगा चलते चलते जलते जायेगा और कहां तक प्लस इंफाइनाइट से प्लस फिर से माइस इंफाइनाइट से प्लस इन्फाइनाइट से प्लस इफॉच नऔर कंद ऐसे बाइस श्ञक्ट आई चलते हिगा इस लाइन जाकेov कर सब्सक्राइब कर गया होज पात को फिर इसके बास इससे प्लस in आगे अब देखते इन यह प्लस in sensitive कहां पर इस पिर प्लस in collective पर यहाय और प्लस इन्स हम पर यहां पर्रने यह शेयो लाइन से टाठ्ट करेगा यहां से और फिर प्लस समझ गया हूंगे अच्छे से भली बात और इसको कैसे कैसे बना गराब और कहा कहा पर आपका रियल आयेगा तो आप लोग एक बात और इसमें संझेंगे और जानेंगे जब आपका यह वाली करिशन रहेगी मतल्य हला हम आप लोग बात सल्य नेंग डगे कि जब आपकी यह वाली condition रहेगी जब आपका यहां से चलते चलते जाते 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 यहां तक आपका पहुंच गया यहां यहां से यहां तक जब इमेज पहुंचा तो यह आपका imaginary है मतलब आपका वर्चूल इमेज बनेगा कैसा बनेगा वर्चूल बनेगा आभासी बनेगा यहां तक इमेज इसके बाद जो यह इमेज बनेगा वह आपका क्या रियल होने वाला है क्या होने वाला आपका रियल मतलब यह जीरो जीरो के बाद यह जो प्राप्ट होगा यहां व आपका ये वाला जो धाल होगा, यहाँ तक का आपका real image बनेगा, कैसा image बनेगा, aap लोग जानते रहिएगा, बहुत important बात है, ये वाला जो होगा है, क्योंकि आप plus f को test कर रहे हो, जो you होगा, जब plus f होगा, आपका test करेंगा, तो आपका, और महार से fight होगा, ठापका कैसा image बनेगा, अब लोग हो इसमें भी उब्टतल दारपण में भी रेल इमेश बनता हम आपको बता दी, ऊपका इमेश बनेगा रीयल बनेगा बाकी एक कंडिशन और आप देख लीए, जब आपका आप आपजेक्ट लेकर सेंटर पर पहुंचोंगे, तो आपका इमेश बनेगा वह सेंटर पर ही बनेगा कैसा बनेगा सेंटर पर बनेगा और सीधा बनेगा कैसा बनेगा स्वारी यहां पर कैसा सेंटर पर बनेगा और उल्टा बनेगा ठीक तो यहां पर सेंटर पर बनेगा एक कंडिशन आप लोग यह भी जानते हैं जब आप सेंटर पर बस तो रखे तो तो इसका image भी कहां बनेगा? Center पर ही बनेगा. तो आप लोग ये बातें समझ गये होंगे. आसानी से हम लोग कैसे image को कैसे object को आगे बढ़ाएंगे तो आपका image आगे बढ़ेगा. इस object को कहां ले जाएंगे तो image कहा जाएगा. आप लोग ये बातें पूरी तरह से clear कर लेंगे और आच्छे से समझ लेंगे आपको ये बातें पूरी तरह से graph जो होगा वो clear हो गया होगा और इस class में इतना ही इसके आगे मिलते हैं next class में